नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। मुद्दा जुड़ा हुआ है सऊदी अरबिया से। अभी आपने देखा होगा कर्नाटका ने अपने जो प्राइवेट एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए 70 परसेंट का रिजर्वेशन दे दिया। अभी क्या कर रहा है सऊदी अरब अपने विजन 2030 का जो उसका विजन है, जो विजन 2030 प्रोजेक्ट है, उसके लिए वो सऊदी अरब में बहुत सारे बदलाव कर रहा है और इसी को देखते हुए उसने अब अपने देश में रिजर्वेशन लागू कर दिया है इंजीनियर्स को लेकर के। तो उसने बोला है कि अब जितनी भी प्राइवेट सेक्टर में इंजीनियर्स हैं उनमें सऊदी अरब रिजर्वेशन देगा अपने कर्मचारियों को लगभग 28 से 30 प्रतिशत। ठीक है, अब 28 से 30 प्रतिशत सऊदी अरब के लोग होंगे जो इंजीनियरिंग सेक्टर में कार्य करेंगे। उसके बाद बचे हुए जो विदेशी नागरिक हैं, विदेशों से जो आ रहे हैं, उनको यहाँ पर कार्य दिया जाएगा। इससे भारत में बहुत ही ज़्यादा जो इंजीनियर्स हैं उनको इफेक्ट पड़ने वाला है, क्योंकि भारतीय बहुत इंजीनियर हैं जो सऊदी अरेबिया में इस टाइम काम कर रहे हैं। ठीक है, तो इसी को देखते हुए हम डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं कि सऊदी अरब का आखिर ये प्रोजेक्ट 2030 क्या है, भारत पर इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है, क्योंकि भारत भी सऊदी अरब के 2030 प्रोजेक्ट का विजन 2030 का हिस्सा है और भारत के ही जो इंजीनियर्स हैं उनको वहां पर अब नौकरी के लिए बैन किया जा रहा है। तो ये किस प्रकार से यहाँ पर जो प्रॉब्लम शायद खड़ी हो सकती है भारत के लिए कहीं ना कहीं, क्योंकि जो रोजगार उन्हें वहाँ मिल रहा था अब वहाँ से उन्हें नहीं मिलेगा, उन्हें कहीं और रोजगार के लिए जाना पड़ेगा। तो इसी पर आज हम डिटेल से आंसर्स करेंगे। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और sanskriti IAS के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। देखते हैं न्यूज़ क्या है। सऊदी अरब ने भारतीय कामगारों को दिया झटका, नौकरियों में स्थानीय लोगों के लिए लागू कर दिया है आरक्षण। जैसे कि मैंने बोला कि उन्होंने आरक्षण लागू कर दिया है अपने ही सऊदी अरब में, क्या वहीं के लोगों को क्या दिया जाएगा, काम दिया जाएगा। हाल ही में सऊदी अरब ने एक बड़ा फैसला लेते हुए प्राइवेट सेक्टर की जो इंजीनियरिंग नौकरियां थी इसमें अपने नागरिकों के लिए आरक्षण लागू कर दिया है। अब इस पर आप सभी की क्या राय है मुझे जरूर बताइएगा कि भारत को भी ऐसा करना चाहिए क्या कि कुछ कुछ नौकरियों में कुछ कुछ स्टेट जैसे रिजर्वेशन लागू कर रहे हैं, भारत को भी इस रिलेटेड कोई रिजर्वेशन देना चाहिए ताकि भारत का भी अपना जो विकास है, भारत के लोगों को जो नौकरियां नहीं मिल रही हैं वो मिल सकें। ठीक है, आगे देख लेते हैं इसमें महत्वपूर्ण बिंदु क्या है। तो सऊदी अरब के प्राइवेट इंजीनियरिंग नौकरियों में अपने नागरिकों के लिए 25 प्रतिशत आरक्षण लागू कर दिया है। ये जो फैसला है इनका, ये इक्कीस जुलाई से पूरी तरीके से सऊदी अरब में लागू हो जाएगा। सऊदी अरब के मानव संसाधन और सामाजिक विकास मंत्रालय तथा नगर निगम और जो आवास मंत्रालय है उसने ये निर्णय लिया है। आगे बात करें तो यह निर्णय इंजीनियर जो व्यवसायी हैं इनमें पांच या उससे ज्यादा कामगारों को रोजगार देने वाले निजी प्रतिष्ठानों पर लागू होगा। यानी कोई प्राइवेट कंपनी है जहां पर पांच से ज्यादा इंजीनियर काम कर रहे हैं तो वहां पर ये रिजर्वेशन उस कंपनी पर लगेगा। यदि कोई छोटी कंपनी है जहां पर चार इंजीनियर काम कर रहे हैं तो वहां पर ये नियम जो है वो लागू नहीं होता है। अगर चार इंजीनियर हैं तो पांच या पांच से ज्यादा है तो ये नियम उस कंपनी पर लागू हो जाएगा कि उसको पच्चीस परसेंट रिजर्वेशन सऊदी अरब के लोगों को देना है।
अगर छोटे प्रतिष्ठान है, वहाँ पर आपके चार ही एम्प्लॉय हैं, इंजीनियर से रिलेटेड चार ही इंजीनियर काम कर रहे हैं, तो वहाँ पर ये लागू नहीं होगा। सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस अपने महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट विजन 2030 के तहत ये आमूलचूल परिवर्तन कर रहे हैं पूरे सऊदी अरब में। ठीक है, इसी क्रम में सऊदी अरब में नौकरियों में आरक्षण का फैसला लिया गया। अभी धीरे धीरे इंजीनियर आया है, अब देखो धीरे धीरे सारी जॉब्स आ जाएंगी जहां पर सऊदी अरब के लोगों को आरक्षण प्रदान किया जाएगा और जो विदेशों से नागरिक आ रहे हैं उनको धीरे धीरे साइडलाइन यहाँ तक किया जा रहा है। इस निर्णय से भारतीय कामगारों को झटका लगेगा, ऑफ कोर्स की बात है, लगने वाला ही है। अब फैसला क्यों लिया गया है, देखिए सऊदी अरब का जो विजन है 2030, वहां पर उसने लक्ष्य रखा है कि हमें बेरोजगारी 7% तक कम कर देनी है सऊदी अरब में। ठीक, ये एक बहुत अच्छी बात है कि ये अपने 2030 के लक्ष्य को लेकर के बहुत ही ज्यादा क्या है, फोकस्ड है और उसको लेकर के कार्य कर रहे हैं। भारत में हम कोई लक्ष्य बनाते हैं तो शायद उसको शायद ही हम पा पाते हैं पूरी तरीके से, लेकिन सऊदी अरबिया इसमें पूरी तरीके से अब जुट चुका है। इसके लिए उसने विभिन्न क्षेत्रों में श्रमिकों के जो सऊदीकरण है, इसको बोला क्या जा रहा है, सऊदीकरण बोला जा रहा है, इसकी घोषणा कर दी है कि भाई हम सऊदी के लोगों को ही काम देंगे। आय स्रोतों में विविधता लाने और तेल पर निर्भरता को कम करने के लिए विजन 2030 के लक्ष्य अनुरूप किए गए हैं यहाँ पर। इससे विभिन्न क्षेत्रों में देश के पुरुष और महिलाओं को सबसे पहले क्या दिया जाएगा, रोजगार प्रदान किया जाएगा, उन्हें सशक्त बनाया जाएगा। इस फैसले से स्थानीय लोगों को नौकरी आसानी से मिल पाएगी। देश में आप देखोगे chemical engineers, civil engineers, flight engineers, structural engineers, mechanical engineers, electrical engineers, इनके जॉब की संख्या बहुत ही ज़्यादा है और यहीं पर सबसे पहले उसने रिजर्वेशन लागू कर दिया है। अब देखो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि जो भारतीय हैं, भारतीय वहां पर लगभग कितने जॉब करते हैं, आप देखोगे सऊदी अरब में लगभग 26 लाख भारतीय कार्य कर रहे हैं, 26 लाख भारतीयों को वहां पर रोजगार मिला हुआ है। इसमें मोस्टली लोगों को इन इन सेक्टर्स में मिला है। अब उनका क्या होगा, सरकार कई सहायता कार्यक्रमों को भी यहाँ पर बढ़ावा देगी। तो सरकार ने इंजीनियरिंग में रोजगार बढ़ाने के लिए कई कदम उठाए हैं। साथ ही साथ मानव संसाधन विकास कोष यानी कि HDAF ये भी बनाया है ताकि वो लोगों की हेल्प कर पाए। इसमें प्रोत्साहन, सहायता कार्यक्रम, भर्ती प्रक्रियाओं का समर्थन और उपयुक्त श्रमिकों की खोज, ये सब कुछ मेंशन होगा। प्रशिक्षण और व्यावसायिक योग्यता यहाँ पर निर्धारित की जाएगी, उसका समर्थन किया जाएगा। भर्ती प्रक्रिया और कैरियर जो निरंतरता है उसका यहाँ पर समर्थन किया जाएगा और इसके लिए ये फैसला लिया गया है कि हम इसको बनाएंगे। तो ये सऊदी अरब कर रहा है सब कुछ। आगे देखते हैं सऊदी अरब का जो महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट 2030 है, इसके बारे में जानते हैं। इसकी जो घोषणा की गई थी वो 25 अप्रैल 2016 को की गई थी सऊदी अरब सरकार के द्वारा और उस टाइम यहाँ पर क्राउन प्रिंस थे मोहम्मद बिन सलमान। इनके दृष्टिकोण के अनुरूप यहाँ पर आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक रूप से विविधीकरण करने का लक्ष्य जो है वो रखा गया था कि हमें ऐसे प्राप्त करना है।
2030 तक तीन प्राथमिक इनके विजन थे। विजन क्या क्या थे? एक था आपका कि एक जीवंत समाज होना चाहिए सऊदी अरब में, दूसरा था एक संपन्न हमारी अर्थव्यवस्था हो, और तीसरा था एक महत्वाकांक्षी राष्ट्र हो। और वो सऊदी अरब जो डेजर्ट पूरा है ना, वो पूरे डेजर्ट को एक बहुत ही अच्छे शहर में, बहुत अच्छे कैपिटल में बेसिकली तब्दील कर रहा है कि उसके पास, उसको पता है कि मेरे पास डेजर्ट है और इस डेजर्ट का हमें कैसे यूज़ करना है, तो वो वो कर रहा है कि मेरे पास यही डेजर्ट है और इसी डेजर्ट के जरिए मैं क्या करूँगा, अपने 2030 का जो लक्ष्य है वो पा करके रहूँगा। तो अपने डेजर्ट में भी वो बहुत ही महत्वाकांक्षी योजनाएं चला रहा है। सऊदी अरब के विजन 2030 के तहत कुछ रणनीतिक देश इसमें शामिल हैं, जिसमें भारत भी है। तो भारत, चीन, इंग्लैंड, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, दक्षिण कोरिया और जापान 2030 के इसके जो विजन के रणनीतिक देश हैं वो हो जाते हैं। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं इसमें भारतीय कामगारों पर इस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। जैसे मैंने बताया कि लगभग 26 लाख जो भारतीय हैं वो वहां पर काम करते हैं और इसका सीधा असर भारत में देखने को मिलने वाला है। भारत में बहुत, जो सऊदी में आप देखोगे बहुत सारे भारतीय हैं जो निम्नलिखित क्षेत्रों में कार्य कर रहे हैं, जैसे कि ड्राइवर हैं, सफाई कर्मी हैं, रसोइया हैं, नर्स हैं और इंजीनियर हैं। वो वहाँ पर ये इस तरीके के सारे कार्य करते हैं। आगे देखते हैं, खाड़ी देशों में भारत के प्रवासियों की यदि बात की जाए तो भारतीय विदेश मंत्रालय के अनुसार छह खाड़ी देशों में लगभग 8.88 मिलियन अनिवासी यानी कि एनआरआई निवास करते हैं। अनिवासी भारतीय जो भारत के रहने वाले हैं और वह व्यक्ति हैं जो भारत के नागरिक हैं बेसिकली, ठीक है, भारत से बाहर रह रहे हैं लेकिन कहाँ के निवासी हैं, वो भारत के निवासी हैं, बेसिकली हम उनको एनआरआई कहते हैं। आगे देखते हैं, इन छह देशों में लगभग 35 मिलियन प्रवासी श्रमिक रहते हैं जो सभी अंतर्राष्ट्रीय प्रवासियों का 10% है और श्रमिक हैं ये बेसिकली। अब देखो कि रिजर्वेशन दे दिया जाएगा तो क्या होगा इनका। इनमें सबसे बड़ा समूह भारतीयों का ही है। यह देश सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, ओमान, कुवैत, कतर और बहरीन है जहां पर ये निवास कर रहे हैं एज अ श्रमिक के रूप में, और श्रमिकों के रूप में ये वहां पर कार्य भी कर रहे हैं। और इसका इफेक्ट फिर हमें देखने को मिलेगा, भारत को देखने को मिलेगा और भारत के इंजीनियर्स अब एक तरीके से कहीं ना कहीं उनको ये माइंड में रखना है कि भाई अब हमें दूसरा ऑप्शन भी तलाशना होगा यहाँ पर। आगे देखते हैं अभ्यास प्रश्न क्या है। तो सऊदी अरब ने विजन 2030 के तहत रणनीतिक भागीदारी के लिए कुल कितने देश चुने हैं? 5, 7, 8 या फिर 3। आप सभी मुझे कमेंट में आंसर जरूर दीजिएगा। बाकी सऊदी अरब के इस निर्णय के बारे में भी बताइएगा। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.